Hey guys, welcome back to series with Deep. दोस्तों, हम एक्सप्लेन करने वाले हैं नई वेब सीरीज़ को जिसका नाम है the lost flowers of Alice Hart. और आज हम इसके सीज़न 1 के एपिसोड नंबर 1 की कहानी को एक्सप्लेन करने वाले हैं। इस एपिसोड की शुरुआत में हम एक छोटी सी फैमिली को देखते हैं जहां एलिस नाम की एक छोटी बच्ची होती है। उसके पास उसका डैड क्लेम होता है और यहीं पर एलिस की मोम अग्नेस भी होती है। अग्नेस प्रेग्नेंट होती है। एलिस यहाँ पर अपनी मोम से पूछती है कि जब मैं पैदा हुई तब भी आंधी और तूफान आया था, मुझे वह कहानी फिर से बताओ। तो उसकी मोम बोलती है कि जब तुम पैदा हुई उस दिन भी तूफान आया था। मैं और तुम्हारे डैड हॉस्पिटल जा रहे थे लेकिन हम हॉस्पिटल तक नहीं पहुंच पाए। मैंने रास्ते में ही तुम्हें जन्म दिया। तुम्हारे डैड ने तुम्हें अपनी शर्ट में लपेट लिया। उस दिन तुम बहुत ज़्यादा रो रही थी और मैं तो बेहोश ही हो गई थी। तब तुम्हारे डैड ने मुझे सांसें दी। एलिस अपनी मोम से पूछती है कि हम अकेले क्यों रह रहे हैं। दरअसल ये लोग जहाँ पर रह रहे होते हैं वह जगह शहर से काफ़ी दूर होती है। तब क्लेम बोलता है कि हम अकेले नहीं हैं, तुम्हारी मोम एक बेटा या बेटी को जन्म देने वाली है जो तुम्हारे साथ खेला करेगा। अगली सुबह किसी काम के लिए घर छोड़कर यहाँ से चला जाता है और अब यहाँ पर अग्नेस और उसकी बेटी हैं। ये दोनों समुद्र के किनारे पर जाती हैं जहाँ पर काफ़ी इंजॉय करती हैं। एलिस अपनी मोम से बोलती है कि क्या हम शहर जा सकते हैं। उसकी मोम बोलती है कि हमारे पास कार नहीं है। तो एलिस बोलती है कि हम पैदल चले जाएंगे। तो उसकी मोम बोलती है कि नहीं, हम शहर नहीं जा सकते। एलिस अपनी मोम से पूछती है कि क्या हम अब भी यहाँ से भागेंगे। तो उसकी मोम इस बात का जवाब नहीं देती। अगली सुबह उसकी मोम देर तक सोती रहती है। एलिस अपनी मोम के लिए ब्रेकफास्ट बनाती है लेकिन अग्नेस तब भी नहीं उठती और वह बहुत ज़्यादा रो रही थी। तभी एलिस मौका देखकर शहर की तरफ चली जाती है जहाँ वह सीधी एक लाइब्रेरी के अंदर जाती है। लाइब्रेरी में उसे एक औरत मिलती है जिसका सैली नाम होता है। सैली यहाँ पर एलिस को पढ़ने के लिए किताबें देती है, साथ ही उसे लाइब्रेरी का कार्ड भी बनाकर देती है। और सैली यहाँ से जॉन नाम के एक पुलिस वाले को कॉल करती है और उसे बताती है कि एलिस यहाँ पर आई हुई है और उसके शरीर पर चोटों के भी निशान है, तुम्हें एक बार आना चाहिए। लेकिन एलिस तब तक अपने घर जा चुकी थी जहाँ पर उसका डैड आया हुआ होता है। एलिस का डैड बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है और वह एलिस को कमरे में ले जाकर उसे बहुत ज़्यादा पीटता रहता है। अग्नेस कुछ नहीं कर पाती, वह बस दरवाजे पर खड़ी रहकर रोती रहती है और उसकी लाइब्रेरी का कार्ड भी तोड़ देता है। साथ ही साथ रात को ही वह यहाँ के खेतों में आग लगा देता है ताकि एलिस जब जाए तो उसे दिख जाए। लेकिन सुबह तक यहाँ पर पुलिस वाला आ जाता है जिसका जॉन नाम होता है। जॉन यहाँ पर केवल एलिस से मिलने के लिए आया होता है। वह बोलता है कि मैंने एलिस को लाइब्रेरी में देखा था, उसके शरीर पर घाव के निशान थे जैसे किसी ने एलिस को पीटा हो। लेकिन एलिस बोलती है कि यह सब कुत्तों की वजह से हुआ, मैं कुत्ते के साथ खेलती रहती हूँ। और ऐसा एलिस के डैड और मोम ने कहा था कि तुम सच मत बताना, और इसी वजह से एलिस ने सच नहीं बताया। जॉन यहाँ पर एलिस को बोलता है कि तुम अपनी किताबें लाइब्रेरी में भूल आई थी, 3 महीने के लिए ये किताबें तुम्हारी है, तुम इन्हें पढ़ सकती हो। और जॉन किताबें देकर यहाँ से चला जाता है। इन्हीं किताबों के अंदर एक फीनिक्स पक्षी की कहानी होती है जो खुद को जलाकर अपना एक नया अवतार बना लेता है। और एलिस इस कहानी से बहुत ज़्यादा प्रेरित होती है। उसके मन में अपने डैड को जलाने का ख्याल आता है। शाम को एलिस के मॉम डैड यहाँ से हॉस्पिटल में चेकअप करवाने के लिए चले जाते हैं। एलिस को बोलते हैं कि तुम घर पर रहना और कुछ छेड़खानी मत करना। और अपने मॉम डैड के चले जाने के बाद एलिस एक लालटेन लेकर अपने दूसरे छोटे से घर में चली जाती है जहाँ पर उसके डैड का सामान रखा होता है। यहाँ पर बहुत सारी मूर्ति होती है जो शायद एलिस के डैड ने ही बनाई हो। एलिस इन मूर्तियों को देखती रहती है। फिर वह यहाँ से कुछ लकड़ियाँ लेती है, लेकिन तभी उसके हाथ से लालटेन गिर जाती है और इस घर को आग लग जाती है। तब तक एलिस के मॉम डैड भी आ जाते हैं।
जिस चीज़ से एलिस डर जाती है और जाकर अपने बेड में छुप जाती है। इस चीज़ से एलिस के डैड को गुस्सा आता है और तभी हम देखते हैं कि एलिस के इस बहुत बड़े घर को आग लग जाती है और यह आग दूर से जॉन को भी दिखाई देती है जो पुलिस वाला है, और उसी वजह से बहुत सारे पुलिस आकर इन तीनों को रेस्क्यू करती है, जिनमें क्लेम की तो मौके पर ही मौत हो जाती है। एलिस जो कि कोमा में चली जाती है और अग्नेस वो भी अपनी आखिरी सांसें गिन रही होती है, उसके जिंदा बचने की कोई उम्मीद नहीं है और उसके पेट में जो बच्चा था वो भी मर जाता है। इसी हॉस्पिटल के अंदर सैली भी आती है और इस घटना को देखकर उसका मन उदास हो जाता है, लेकिन किसी को मालूम नहीं होता कि इस घर के अंदर हादसा कैसे हुआ। तब तक अग्नेस की भी मृत्यु हो ही जाती है। सैली अपने घर पर आ जाती है जहाँ उसके साथ जॉन होता है और जॉन से बोलती है कि आज उस हॉस्पिटल के अंदर जहाँ पर एलिस को रखा गया है वहाँ पर हमारी भी बेटी थी, लेकिन वो जिंदा नहीं बच पाई। और यह सब कहते हुए सैली बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। तब यहाँ पर जॉन सैली को संभाल लेता है। वहीं घटनास्थल के ऊपर एक औरत आती है जिसका जून नाम होता है। यह क्लेम की मोम होती है और वह यहाँ पर आकर क्लेम का घर देखती है जो पूरी तरह जल चुका है। और फिर जून यहाँ से सीधा हॉस्पिटल के अंदर जाती है जहाँ उसे पता चलता है कि केवल एलिस जिंदा है, बाकी क्लेम और अग्नेस मर चुके हैं। और अग्नेस के शरीर पर घाव के निशान थे, ऐसा लगता है कि मानो किसी ने उसका गला दबाया हो। जून यहाँ पर बोलती है कि मैं अपने बेटे क्लेम की बॉडी ले जाना चाहती हूँ, तो जॉन बोलता है कि कुछ जांच पड़ताल होने वाली है, उसके बाद तुम ले जाना। और जून यहाँ से अपने घर पर चली जाती है जहाँ वह ट्विग नाम की औरत के साथ रिलेशनशिप में रह रही होती है और वह ट्विग को बता देती है कि अग्नेस और क्लेम ये दोनों मारे जा चुके हैं। इन दोनों की एक बेटी भी होती है जिसका कैंडी नाम होता है और ट्विग यहाँ पर जाकर कैंडी को भी बता देती है कि तुम्हारा भाई क्लेम मारा गया है। कैंडी को बहुत ज़्यादा दुख होता है। बाद में यहाँ पर जून ट्विग से बोलती है कि मैं एलिस को यहाँ पर नहीं लाऊंगी, उसके लिए यही अच्छा होगा कि वह इस फैमिली से दूर रहे। एलिस भी अभी हॉस्पिटल बेड के ऊपर होती है, वहाँ पर सैली उसके पास होती है। उसे बोलती है कि मैं तुम्हें आज किताब पढ़कर सुनाऊंगी, कुछ कहानियाँ सुनाऊंगी जो तुम्हारी मोम को भी पसंद थी। और वह यहाँ पर उसकी मोम की एक फेवरेट कहानी सुनाने लगती है। हालांकि एलिस कोमा में जरूर होती है, लेकिन जो सैली कहानियाँ पढ़ रही होती है वो कहानी आसानी से सुन रही है। और एलिस यहाँ पर अपनी यादों में खो जाती है और उन पलों को याद करती है जब उसकी मोम भी उसे यह कहानी सुनाया करती थी। यह एक मछली और समुद्र की कहानी होती है। तभी एलिस को होश आ जाता है और सैली बहुत ज़्यादा खुश होती है। और सैली यहाँ पर एलिस को बताती है कि तुम्हारे घर पर आग लग गई थी जिसमें तुम्हारे मॉम डैड की मृत्यु हो चुकी है और तुम बची हो। एलिस यह सुनते ही बहुत ज़्यादा रोने लगती है। और इस तरह से इस घटना को 2 महीने बीत जाते हैं। एलिस अब बिल्कुल ठीक हो चुकी है। जहाँ एलिस की परवरिश अब सैली कर रही होती है, वह उसके लिए गिफ्ट लेकर आती है जिसमें किताबें होती है, क्योंकि एलिस को किताबें पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। और इन किताबों के अंदर एक किताब हैरी पॉटर की होती है, लेकिन एलिस ने कभी हैरी पॉटर का नाम नहीं सुना। दूसरी तरफ हम ट्विग को देखते हैं जो पौधे लगा रही होती है। उसके पास कैंडी आती है। ट्विग बोलती है कि मैं अपने बेटे की याद में पौधे लगा रही हूँ, अगर तुम चाहो तो तुम भी उनकी याद में पौधे लगा सकती हो। तब यहाँ पर कैंडी रोने लगती है और पौधे लगाती है। बाद में क्लेम का फ्यूनरल किया जाता है, लेकिन जून उस फ्यूनरल में नहीं जाती, वह बस गाड़ी में बैठी रहती है। सैली और जून से बोलते हैं कि आपको फ्यूनरल में आना चाहिए, लेकिन जून बोलती है कि मैं नहीं आ सकती। एलिस जब हॉस्पिटल के अंदर सो रही थी तब उसे ऐसा लगता है कि जैसे उसकी मॉम उसे पुकार रही हो और उसकी मॉम ने उसे फूल भेजे हों। और एलिस अपनी मॉम का पीछा करते हुए समुद्र के किनारे पर चली जाती है और वहां पर जाकर देखती है तो उसकी मॉम समुद्र में डूब रही थी। एलिस की आंखें खुलती हैं तब वह अपने आप को सड़क के ऊपर पाती है, क्योंकि वह नींद में चलकर यहाँ तक आ चुकी थी। तब यहीं पर जून आती है जो अपनी पोती एलिस को संभाल लेती है।
और उसे वापस हॉस्पिटल में लेकर आती है। साथ ही सैली को बोलती है कि मैं इसे अपने घर पर ले जाऊंगी, मैं इसकी परवरिश खुद करूंगी। तो सैली यहाँ पर जाते हुए एलिस को बहुत सारी किताबें देती है और बोलती है कि मैं भी तुमसे मिलने आया करूंगी। और इस तरह से एलिस अपनी दादी के साथ अपनी दादी के घर पर आ जाती है। लेकिन इस चीज़ से सैली उदास हो जाती है क्योंकि उसे उम्मीद थी कि वह एलिस को अपने घर पर लेकर आएगी और सैली का यह सपना टूट जाता है। एलिस भी अपनी दादी के घर पर तो आ जाती है लेकिन वहाँ पर उसका इतना मन नहीं लगता। वही हम सैली को देखते हैं जो अभी भी एलिस को बहुत मिस कर रही होती है। तभी उसके पास एक लॉयर का कॉल आता है जो बताता है कि अग्नेस ने मरने से 4 महीने पहले अपनी वसीयत को बदल दिया था कि अगर जून उसकी बेटी की देखभाल नहीं करती तो मेरी बेटी को संभालने वाली सैली होगी। तो जॉन बोलता है कि तुम तो अग्नेस को जानती भी नहीं थी, तो उसने ऐसा क्यों किया? तो सैली बोलती है कि इस बात का मुझे भी नहीं पता। एलिस जब सो रही थी उसके पास उसकी दादी होती है और एलिस को विश्वास दिलाती है कि तुम यहाँ पर सेफ हो, तुम्हारे डैड की तरह तुम्हें तंग करने वाला यहाँ पर कोई नहीं है। और जून यहाँ से एक बंदूक लेकर घर के बाहर चली जाती है जैसे वह इस घर की सिक्योरिटी कर रही हो। वहीं हम सैली को देखते हैं जिसके चेहरे पर थोड़ी उम्मीद आती है और वह बहुत सारे पुराने सामान को देखती है। उसके अंदर उसे एक मूर्ति मिलती है जो शायद उसकी बेटी की हो जो पहले गुजर चुकी थी। और सैली इस मूर्ति को गले लगाकर रोने लगती है। और इसी के साथ पहला एपिसोड यहीं पर पूरा होता है। I hope आप सभी को एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। दोस्तों बहुत जल्द आपसे हम दूसरे एपिसोड के साथ मुलाकात करने वाले हैं। तब तक खुश रहिए और अपना ख्याल रखिए। Thank you for watching.